आप अगर मेरे चानल पर नहीं हो तो मैं वीडियो एडिटिंग रिलेड़ भी टुटिरियल्स बनाता हूँ आप उन्हें मेरे चानल पर जाके चेक कर सकते हूँ फिलार कुछ दिनों के लिए मैं बस लाइट रूम मोबाल पर वीडियो बनाने वाला हूँ क्योंकि हम जो लाइट रूम मोबाल में कलर ग्रेट करेंगे उसे हम वीडियो में भी अपलाइक कर सकते हैं उसको पर मैं अल्रेड़ी दो वीडियो बना है आप उन्हें जाके मेरे चैनल पर चेक कर लेना सो विदवड अन्य फर्दर डिले लेट उपन लाइट रूम मोबाल ओके तो यह ओव पिच्चर है जिसे हम एडिट करने वाले तो सबसे पहले हमें जाना है लाइट में यहाँ एक्सपोजर को माइनस 0.30 एवी पर सेट करना है फिर कॉंट्रस को 50 तक बढ़ाना है और हाइलाइट को माइनस 25 रखना है फिर शैडूस को 50 तक बढ़ाना है और वाइट्स को 80 तक कम करना है फिर ब्लैक्स को पूरा 100 तक बढ़ाना है अब जाना है कर्व में ओके तो यहाँ पर आपको मेरा देखके सेम कर्व के शेप को एड़ेस्ट करना है एंड डन कर लेना है तो अब जाना है कलर में और वाइबरेंस को 50 तक बढ़ाना है एंड सैचुरेशन को माइनस 10 तक कम करना है फिर जाना है मिक्स में एंड रेड के हीव को माइनस 15 पर रखना है एंड सैचुरेशन को माइनस 50 तक कम करना है एंड लुमिनेंस को 15 तक बढ़ाना है फिर जाना है औरेंज में एंड हीव को माइनस 10 पर रखना है एंड सैचुरेशन को माइनस 25 पर रखना है एंड लुमिनेंस को 30 तक बढ़ाना है फिर जाना यलो में एंड हीव को पूरा माइनस 100 कर देना है एंड सैचुरेशन को माइनस 30 पर रखना है एंड लुमिनेंस को 30 तक बढ़ाना है फिर ग्रीन में जाना है एंड सैचुरेशन को माइनस 100 कर देना है फिर सैन में जाना है एंड सैचुरेशन को माइनस 100 कर देना है फिर ब्लू में जाना है एंड सैचुरेशन को माइनस 100 कर देना है फिर परपल में जाना है and saturation को minus 100 कर देना है फिर magenta में जाना है and saturation को minus 100 कर देना है फिर done कर लेना है अब जाना effects में and clarity को 30 तक बढ़ाना है and ds को 10 तक बढ़ाना है and vignette को minus 10 पर रखना है फिर जाना है details में and sharpening को 20 तक बढ़ाना है and noise reduction को भी 20 तक बढ़ाना है and I think it's done now बढ़ाना है पो भी 20 तक बढ़ाना है and ले झालक प्रव्णाद थजड़ा है and प्रव़ाग्श देवश स्वाशन को भी 20 तक बढ़े